हेलो स्टूडेंट्स, इस video के अंदर हम लोगों ने जो क्वेश्चन कंसिडर किया, बेसिकली ये क्वेश्चन हमसे पूछा गया था GATE 2001 के अंदर। GATE 2001 के अंदर जो क्वेश्चन हमें दिया गया है, इस क्वेश्चन को अगर हम लोग थोड़ा सा ध्यान से पढ़ें तो हमें दिया गया है यहाँ पर company offer the following price break for the order quantity, मतलब यहाँ पर प्राइस ब्रेक दिया गया है। और जहाँ प्राइस ब्रेक दिया गया हम लोग बात करेंगे कि यहाँ पर क्वेश्चन के अंदर एक डिस्काउंट अवेलेबल है। जब क्वेश्चन में डिस्काउंट अवेलेबल होता है तो आपको वो डिस्काउंट एक्सेप्ट करना है या नहीं करना है, ये मैथमेटिकल कैलकुलेशन यहाँ पर बताएगी। तो एक बार क्वेश्चन को थोड़ा सा डिटेल में पढ़ते हैं हम लोग। बोला गया अगर जीरो से हंड्रेड यूनिट्स तक, अगर जीरो से हंड्रेड यूनिट्स तक आप ऑर्डर करते हो एक ही ऑर्डर के अंदर, तो बेसिकली यूनिट प्राइस रहने वाली है 150। अगर 101 और इससे ज़्यादा यूनिट्स आप एक ऑर्डर के अंदर प्लेस करते हो तो बेसिकली आपकी जो यूनिट प्राइस रहेगी वो कितनी रहने वाली है, 100। अब हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं ordering cost is rupees sixty per order. Ordering cost आपके पास में अवेलेबल है। Holding cost is ten percent of purchase price, यहाँ पर होल्डिंग कॉस्ट दी गई है 10%। तो हमें देखना है कि जब आप यहाँ से लाइक 101 या इससे ज़्यादा ऑर्डर करते हो तो होल्डिंग कॉस्ट इसका 10% लिया जाएगा। अगर आप 100 या इससे कम ऑर्डर करते हो तो बेसिकली 150 का यहाँ पर 10% कंसीडर किया जाएगा। Determine the economic order quantity EOQ, EOQ में कैलकुलेट करना if the annual requirement is 1000 units. यहाँ पर एनुअल डिमांड भी हमारे पास में अवेलेबल है। तो बेसिकली इस टाइप की प्रॉब्लम के लिए आपको पता है, आपको यहाँ पर, यहाँ पर भी आपको EOQ calculate करना और यहाँ पर भी आपको EOQ calculate करना है। हम लोग यहाँ पर ऑब्जर्व करते हैं कि अगर इसके अंदर जो EOQ आता है वो विद इन लिमिट्स आ जाता है, लाइक जो कंडीशन दी गई है 101 या इससे ज़्यादा आ जाता है, तो ऐसी कंडीशन में हम लोग डायरेक्टली इसी को क्या बता देंगे, फाइनल आंसर बताएंगे। लाइक यहीं पर हमारे पास में क्या होने वाला है, फाइनल एक, फाइनल जो टोटल इन्वेंट्री कॉस्ट आएगी, टोटल एनुअल कॉस्ट आएगी, वो इसी के ऊपर मिनिमम आने वाले है। लेकिन अगर इसको कैलकुलेट करते टाइम जो हमारे पास में EOQ आ रहा है, बेसिकली अगर वो 100 से कम आ जाता है या 100 आ जाता है तो डेफिनेटली वो इस रेंज के अंदर है नहीं, तो हमें इस कंडीशन के लिए भी EOQ calculate करना पड़ेगा। तो देखो किस तरीके से हम लोग इस तरह की प्रॉब्लम के लिए EOQ calculate करते हैं। सबसे पहले जो गिवन डेटा है उसको यहाँ पर डिफाइन किया जाएगा। गिवन डेटा अगर हम लोग यहाँ पर देखें तो इस गिवन डेटा के अंदर डिमांड 1000 यूनिट्स हमें दी गई है, ऑर्डरिंग कॉस्ट भी हमारे पास में क्वेश्चन में सिक्सटी रुपीज पर ऑर्डर अवेलेबल है। होल्डिंग कॉस्ट, अब होल्डिंग कॉस्ट यहाँ पर दिया गया है टेन परसेंट ऑफ यूनिट कॉस्ट। तो ये डिपेंड करता है कि आप यहाँ पर किस तरह के लाइक कौन सा स्लॉट या फिर बोल सकते हैं कि कितने यूनिट्स एक ऑर्डर के अंदर प्लेस करते हो। तो यहाँ पर सी लिख दिया गया है सी। अगर हम लोग देखें यहाँ पर 101 से ज़्यादा या 101 हम लोग ऑर्डर करते हैं तो जो यूनिट कॉस्ट रहती है वो कितनी रहने वाली है, 100। तो मैं बोल सकता हूँ कि अगर हम लोग सेकंड केस के लिए, लाइक ये जो यूनिट कॉस्ट ली गई है सेकंड केस के लिए गई है, अगर आप सेकंड केस के लिए सबसे पहले यहाँ पर EOQ calculate करते हो तो EOQ हम लोग जानते हैं root over two D C naught by C H होता है। तो यहाँ पर सारी वैल्यूज हमारे पास में अवेलेबल, तो हमने देखा कि ये जो वैल्यू आ रही है ये आ रही है one zero nine point five four. अब ये 109 जो है ये हम लोग देख सकते हैं कि 100 से ग्रेटर है। इसका मतलब जो EOQ हमने कैलकुलेट किया है वो अपनी रेंज के अंदर है, लाइक जो, जो रेंज हमारे पास में क्वेश्चन के अंदर सेकंड कैटेगरी में गिवन थी उस रेंज के अंदर है, तो डेफिनेटली फाइनल आंसर हमारा क्या होना चाहिए यहाँ पर 109.54। और अगर हम लोग बात करें 109.54 तो इसी के ऊपर हमारे पास में जो कॉस्ट रहने वाली है वो क्या रहने वाली है, मिनिमम रहने वाली है। लेकिन अगर ये रेंज लाइक ये वैल्यू अगर हमारे पास में 94 आ जाती तो ऐसी कंडीशन में अब हम लोग उस 94 को फाइनल आंसर डिक्लेयर नहीं करते, हमें जो इससे ऊपर वाला केस क्वेश्चन के अंदर दिया गया था उस क्वेश्चन के लिए भी EOQ कैलकुलेट करना पड़ता और दोनों की टोटल कॉस्ट कैलकुलेट करते और उसके बाद में ऑब्जर्व करते कि किसके अंदर कॉस्ट मिनिमम लग रही है। जिसमें कॉस्ट मिनिमम होती है बेसिकली उसी को क्या बोला जाता है यहाँ पर, economic order quantity. Thank you.
If you really like the video, please hit the like button, share the video, subscribe to our YouTube channel and press the bell icon for the latest updates. Thank you.